साथियों नमस्कार, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Sainik Suvidha पर। साथियों, एक जुलाई 2024 से हमारा O R O P three due है,
एक जनवरी 2026 से हमारा 8cpc due है।
यानी कि एक जुलाई 2024 आने में सिर्फ दो तीन दिन बाकी हैं। तो अब के दो तीन दिन बाद हमारा O R O P three due हो जाएगा और तकरीबन डेढ़ साल बाद हमारा आठवां पे कमीशन ड्यू हो जाएगा। तो आज के वीडियो में O R O P three और 8cpc दोनों पर ही मैं चर्चा करूंगा। हमारा 8cpc में fitment factor क्या होगा और OROP 3 और 8cpc के बाद में हमारी पेंशन कितनी हो जाएगी, पर मंथ कितनी इंक्रीज हो जाएगी सिपाही से लेके और ऊपर वाले रैंक तक, यानी कि सिपाही, नायक, हवलदार, नायक सूबेदार, सूबेदार, सूबेदार मेजर, honorary captain, honorary lieutenant, इन सभी रैंकों के लिए। तो साथियों, इससे पहले मैं इन सब के बारे में विस्तार से चर्चा करूं, अगर आप Sainik Suvidha चैनल से पहली बार जुड़े हैं, इसका हिस्सा नहीं है, इसका हिस्सा बनना चाहते हैं तो Sainik Suvidha चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसका बेल आइकन ऑन कर लें ताकि आने वाले वीडियो की महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी तक पहुंच सके और आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी का भरपूर फायदा उठा सकें। तो चलिए समझते हैं OROP 3 और 8cpc fitment factor दोनों के बारे में जानकारी। पहले बोर्ड के माध्यम से समझेंगे, फिर एक टेबल के माध्यम से समझेंगे। तो पहले समझते हैं बोर्ड के माध्यम से। जैसे कि हेडिंग में दिया गया O R O P three and eight C P C, eight C P C fitment factor table J C O R. यहाँ पे मैंने D A and D R के लिए आप लोगों का चार्ट बनाया है। जैसे कि जनवरी 2024 में हमारा डी ए पचास परसेंट था, तो जुलाई 2024 में ये तीन परसेंट बढ़कर तिरपन परसेंट हो जाएगा, क्योंकि महंगाई के आंकड़ों के अनुसार जहाँ तक अनुमान लगाया जा रहा है आपका तीन परसेंट इंक्रीज होगा। और जनवरी 2025 में आपका छप्पन परसेंट हो जाएगा, वहाँ भी तकरीबन आपका तीन परसेंट ही वृद्धि होगी, लेकिन हो सकता है चार परसेंट भी हो जाए। लेकिन हम एक औसत को मानकर चल रहे हैं, कम से कम लेकर चल रहे हैं, कम से कम कितनी वृद्धि हो सकती है। तो यहाँ पे भी हमने तीन परसेंट वृद्धि लगाई, तो यहाँ पे आपका छप्पन परसेंट डी ए हो जाएगा जनवरी 2025 में। इसके बाद जुलाई 2025 में आपका डी ए लगेगा, तो वहाँ पे आपका डी ए साठ परसेंट हो जाएगा। उसके बाद में जनवरी 2026 में यहाँ पे चार परसेंट वृद्धि की है मैंने, तो यहाँ पे भी आपका डी ए बढ़कर टोटल चौंसठ परसेंट हो जाएगा जनवरी 2026 तक। और जनवरी 2026 में हमारा आठवां पे कमीशन ड्यू हो जाएगा, यानी कि सातवें पे कमीशन को दस साल पूरे हो जाएंगे।
तो हमारा जब यहाँ पर डीए चौंसठ परसेंट हो जाएगा, आठवां पे कमीशन आएगा, तो उसमें उसका fitment factor क्या होगा, आठवें पे कमीशन का fitment factor क्या होगा, किस प्रकार से निकाला जाता है fitment factor दोस्तों? आपका बेसिक पे प्लस आपका डीए और दोनों को सौ से भाग करने के बाद में उस हिसाब से आपका fitment factor निकाला जाता है। जो आएगा उसके बाद गवर्नमेंट जो हमें इंक्रीमेंट उसके ऊपर देगी उसको प्लस उसको दोनों को जोड़ने के बाद में आपका fitment factor तैयार किया जाता है। जैसे आपको मैं बता देता हूँ, बेसिक पे प्लस डीए, तो यहाँ पर बेसिक पे को हमेशा हंड्रेड परसेंट माना जाता है, तो हंड्रेड और यहाँ पे चौंसठ परसेंट जो आपका ये चौंसठ परसेंट डीए यहाँ पे आया था जनवरी दो हज़ार छब्बीस में, ये चौंसठ परसेंट यहाँ पे हमने जोड़ दिया सौ में, सौ से भाग कर दिया तो एक सौ चौंसठ बटे सौ हो गया, ये निकल कर आ गया one point six four, one point six four. और गवर्नमेंट का इंक्रीमेंट हम कम से कम बीस, बीस इसमें लगा लेते हैं, क्योंकि इससे पहले जो पे कमीशन है उसमें बीस से भी ज़्यादा रहा है, बहुत ज़्यादा रहा है, और सोलह से कम तो किसी में नहीं रहा, कम से कम सोलह रहा है और अधिक से अधिक चालीस तक भी रहा है। तो हम उसको एवरेज मिलाकर उसका हाफ करके एवरेज के हिसाब से चलते हैं तो बीस परसेंट रहेगा। और इसके बारे में मैंने विस्तार से वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक भी आपको मैं वीडियो में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं fitment factor का पूरा फार्मूला गवर्नमेंट के रूल के अनुसार। तो गवर्नमेंट इंक्रीमेंट बीस परसेंट, तो इसको अगर हम निकालते हैं एक सौ चौंसठ पर गुणा बीस बटा सौ, one point six four plus बत्तीस, यह आएगा आपका वन पॉइंट नाइन सिक्स, यानी कि छठे जो आठवें पे कमीशन में आपका fitment factor होगा वन पॉइंट नाइन सिक्स होगा, एक पॉइंट छियानवे। आठवें पे कमीशन में आपका fitment factor जो होगा वो होगा एक पॉइंट छियानवे। अभी हम ये मान लें जो उस समय एक जनवरी दो हज़ार छब्बीस को हमारी पेंशन होगी, अगर हम उसको वन पॉइंट छियानवे से गुणा कर दें तो हमारी बढ़ी हुई आठवीं पे कमीशन की पेंशन का बेसिक पे आ जाएगा। गवर्नमेंट के ऊपर बात है कितना डीए लगाएगी, डीए एक परसेंट लगाए, डीए तो जीरो हो जाएगा वहाँ पे, लेकिन वहाँ पे एक परसेंट से शुरू करे या पाँच परसेंट से शुरू करे, वो चीज़ गवर्नमेंट के ऊपर है, वो किस प्रकार से करती है। तो ये तो मैंने अभी आपको बता दिया fitment factor वहाँ पे वन नाइन सिक्स आएगा, लेकिन fitment factor को जोड़ने के बाद में OROP-3 और 8cpc के बाद में टोटल कितनी पेंशन आपकी बढ़ जाएगी, टोटल कितनी पेंशन हो जाएगी, तो यह मैं आपको बताऊंगा चार्ट के माध्यम से। जैसे आप लोगों को मेरे इस तरफ ये चार्ट दिखाई दे रहा होगा, इसके माध्यम से अभी आप लोगों को मैं समझाता हूँ पूरा डेटा।
तो सैनिक भाइयों देखिए ये table OROP-3 pension revision table as per 8cpc, सिपाही to Subedar major, honorary lieutenant and captain.
सबसे पहले कॉलम में सीरियल नंबर दिया है, उसके बाद रैंक है, फिर क्वालिफाइंग सर्विस है, उसके बाद OROP 1 की पेंशन है, उसके बाद आपका सेवन सी पी सी में जो टू पॉइंट फाइव सेवन से मल्टीप्लाई करने के बाद में आपका पेंशन का बेसिक बना था वो है। उसके बाद में OROP 2 में जो आपकी पेंशन का बेसिक बना था वो है। उसके बाद OROP 3 का आपकी पेंशन का बेसिक है। और उसके बाद जो आपका fitment factor बनेगा 8cpc का, उसको और OROP 3 को गुणा किया गया है। और उसके बाद जो टोटल पर मंथ आपकी इंक्रीज होगी वो दिखाया गया है। तो सबसे पहले देखिए सिपाही जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस सत्रह ईयर्स है, जिसकी OROP 1 में पेंशन थी छः हज़ार छः सौ पैंसठ रुपये, और जो सेवन सी पी सी में इनकी पेंशन बनी वो बनी सत्रह हज़ार एक सौ उनतीस रुपये। उसके बाद OROP 2 में इनकी पेंशन बनी अट्ठारह हज़ार आठ सौ सात रुपये। फिर OROP 3 में इनकी पेंशन बनी बीस हज़ार चार सौ पचास रुपये। जो OROP 3 का fitment factor है वन पॉइंट नाइन सिक्स, उसको OROP 3 में यानी कि बीस हज़ार चार सौ पचास में गुणा किया गया है। तो इसके बाद में जो आपका पर मंथ इंक्रीज पेंशन है वो आ गई है, यानी कि पर मंथ जो आपकी पेंशन इंक्रीज हुई है वो हुई है इक्कीस हज़ार दो सौ पिछहत्तर रुपये पर मंथ इंक्रीज हुई है। आगे बताऊं मैं आपको, सिपाही जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस उन्नीस ईयर्स है तो उसकी OROP 1 में पेंशन थी छः हज़ार सात सौ तिरासी रुपये। सेवन सी पी सी में उसकी पेंशन हुई टू पॉइंट फाइव सेवन से मल्टीप्लाई करके सत्रह हज़ार चार सौ बत्तीस रुपये। और OROP 2 में इसकी पेंशन अट्ठारह हज़ार आठ सौ सात रुपये हुई। OROP में सिपाही सत्रह साल वाले की और उन्नीस साल वाले की सबकी बराबर कर दी गई। और OROP 3 में सिपाही क्वालिफाइंग सर्विस उन्नीस साल वाले की जो पेंशन हुई वो हुई इक्कीस हज़ार पचहत्तर रुपये। तो अगर हम जो fitment factor है 8cpc का उसको इक्कीस हज़ार पचहत्तर रुपये से गुणा करते हैं तो इनकी पर मंथ जो पेंशन इंक्रीज होकर आती है वो आती है बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये। सिपाही जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस उन्नीस ईयर्स थी उसकी पर मंथ बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये पेंशन इंक्रीज होगी। अभी देखा अगला रैंक नायक, क्वालिफाइंग सर्विस सत्रह ईयर्स जिसकी OROP 1 में पेंशन रही है इकहत्तर सौ सत्तर रुपये, पेंशन रही है अट्ठारह हज़ार चार सौ सत्ताईस रुपये। और OROP 2 में इनकी पेंशन रही है बीस हज़ार एक सौ सात रुपये। और OROP 3 में, थ्री में इनकी पेंशन रही है बाईस हज़ार एक सौ पिछहत्तर रुपये। अभी OROP में जो बाईस हज़ार एक सौ पिछहत्तर रुपये पेंशन रही है उसको अगर हम one nine one point nine six से गुणा करते हैं जो कि fitment factor है 8cpc का, तो इसकी पेंशन आती है तैंतालीस हज़ार छः सौ तैंतालीस रुपये।
तो इसमें अभी पर मंथ कितना इंक्रीज हुआ है? तो 8cpc का जो टोटल पेंशन है उसमें से हम OROP-3 को बाईस हज़ार एक सौ पचहत्तर को घटाते हैं तो टोटल आता है तेईस हज़ार तीन सौ छप्पन रुपये पर मंथ की बढ़ोतरी हुई है। नायक जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस सत्रह ईयर्स थी उसकी मैंने बताया। अभी मैं आपको बताता हूँ नायक जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस बाईस साल है उसको इनकी OROP में वन में पेंशन थी इकहत्तर सौ सत्तर रुपये, सेवन सी पी सी में इनकी पेंशन हुई अट्ठारह हज़ार चार सौ सत्ताईस रुपये और OROP 2 में इनकी पेंशन हुई इक्कीस हज़ार सात सौ बयासी रुपये और OROP में थ्री में इनकी पेंशन होगी इक्कीस हज़ार दो सौ चवालीस रुपये और OROP 3 में इनकी पेंशन होगी तेईस हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये। और इस तेईस हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये में हम जो fitment factor है 8cpc का उसको अगर गुणा करते हैं तो इनकी टोटल पेंशन बन जाती है छियालीस हज़ार आठ सौ तिरानवे रुपये। अगर इसे हम पर मंथ इंक्रीज के हिसाब से देखते हैं तो पर मंथ इनकी इंक्रीज पेंशन इंक्रीज होती है पच्चीस हज़ार छः सौ उनचास रुपये नायक बाईस साल क्वालिफाइंग सर्विस वाले की। अभी देखते हैं हवलदार क्वालिफाइंग सर्विस जिसकी उन्नीस ईयर्स है उसकी पेंशन कितनी इंक्रीज होगी। इनकी OROP 1 में पेंशन थी सात हज़ार छः सौ तिरानवे रुपये, सेवन सी पी सी में इनकी पेंशन बनी उन्नीस हज़ार सात सौ इकहत्तर रुपये। इसके बाद OROP 2 में इनकी पेंशन बनी इक्कीस हज़ार सात सौ बयासी रुपये और 8cpc का fitment factor one point nine six गुणा तेईस हज़ार नौ सौ तेईस हज़ार चार सौ पच्चीस दोनों को मिलाकर आया छियालीस हज़ार ग्यारह रुपये। अगर हम देखें इनकी पर मंथ कितनी इंक्रीज हुई तो OROP 3 में से 8cpc में जो उनकी पेंशन आई है वो घटा देते हैं, घटा कर आया चौबीस हज़ार दो सौ उनतीस रुपये, यानी कि इनकी पेंशन हुई चौबीस हज़ार दो सौ उनतीस रुपये की बढ़ोतरी पर मंथ। अभी देखें हवलदार क्वालिफाइंग सर्विस चौबीस ईयर्स का, इनकी OROP 1 में पेंशन थी सात हज़ार आठ सौ आठ रुपये और सेवन सी पी सी में इनकी पेंशन हुई बीस हज़ार सड़सठ रुपये और OROP 2 में इनकी पेंशन हुई बाईस हज़ार दो सौ सत्तावन रुपये और OROP 3 में इनकी पेंशन हुई चौबीस हज़ार नौ सौ रुपये। अगर इस चौबीस हज़ार नौ सौ को हम वन पॉइंट नाइन सिक्स से गुणा करते हैं जो कि fitment factor है 8cpc का, तो इनकी पेंशन आ जाती है अड़तालीस हज़ार आठ सौ चार रुपये। अगर हम इनका पर मंथ इंक्रीज का देखें तो अड़तालीस हज़ार आठ सौ चार रुपये में से हम चौबीस हज़ार नौ सौ रुपये माइनस करते हैं तो छब्बीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस रुपये आता है, यानी कि इनकी पेंशन पर मंथ इंक्रीज होगी छब्बीस हज़ार पाँच सौ सैंतालीस रुपये पर मंथ हर महीने बढ़ जाएगी इतनी। हवलदार जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस चौबीस ईयर्स थी। अभी देखें अगला रैंक ऑनरेरी नायक सूबेदार क्वालिफाइंग सर्विस चौबीस ईयर्स, O R O P one में पेंशन आठ हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये, सेवन सी पी सी में इनकी पेंशन इक्कीस हज़ार छः सौ बावन रुपये और ओ आर ओ पी टू में इनकी पेंशन तेईस हज़ार सात सौ पचास रुपये और ओ आर ओ पी थ्री में इनकी पेंशन पच्चीस हज़ार तीन सौ। तो इस पच्चीस हज़ार तीन सौ को अगर हम वन पॉइंट नाइन सिक्स से गुणा कर देते हैं, जो कि fitment factor है 8cpc का, तो इनकी पेंशन बन जाती है उनचास हज़ार पाँच सौ अट्ठासी रुपये। और अगर इस उनचास हज़ार पाँच सौ अट्ठासी में से हम पच्चीस हज़ार तीन सौ माइनस करते हैं तो ये पच्चीस हज़ार आठ सौ अड़तीस रुपये का डिफरेंस आता, आता है। ये पच्चीस हज़ार आठ सौ अड़तीस रुपये जो हैं, इनकी पेंशन पर मंथ बढ़ गई है ऑनरेरी नायब सूबेदार की, क्वालिफाइंग सर्विस चौबीस साल वाले की। अभी देखें ऑनरेरी नायब सूबेदार जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस छब्बीस ईयर्स है, उसकी पेंशन, इनकी ओ आर ओ पी वन में पेंशन थी सतासी सौ तिरासी रुपये, सेवन सी पी सी में इनकी पेंशन हुई बढ़कर बाईस हज़ार पाँच सौ बहत्तर रुपये और ओ आर ओ पी टू में इनकी पेंशन हुई तेईस हज़ार सात सौ पचास रुपये और ओ आर ओ पी थ्री में इनकी पेंशन हो जाएगी छब्बीस हज़ार पचास रुपये। और अगर हम छब्बीस हज़ार पचास को 8cpc का जो fitment factor है वन पॉइंट नाइन सिक्स से गुणा कर देते हैं, आ, आ जाता है इक्यावन हज़ार पाँच इक्यावन हज़ार अट्ठावन रुपये। अभी हम देखते हैं पर मंथ कितनी इंक्रीज है ऑनरेरी नायब सूबेदार की जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस छब्बीस ईयर्स है उसका। तो इक्यावन हज़ार अट्ठावन में से अगर हम छब्बीस हज़ार पचास माइनस करते हैं तो सत्ताईस हज़ार तीन सौ आठ रुपये का डिफरेंस आता है। ये जो डिफरेंस आया है ये पर मंथ इंक्रीज है ऑनरेरी नायब सूबेदार का जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस छब्बीस ईयर्स है उसका। अभी देखें नायब सूबेदार का जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस छब्बीस ईयर्स है, ओ आर ओ पी ने पेंशन थी इनकी दस हज़ार चार सौ पाँच रुपये, सेवन सी पी सी में इनकी पेंशन हुई छब्बीस हज़ार सात सौ इकतालीस रुपये, ओ आर ओ पी टू में इनकी पेंशन हुई चौबीस हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये और ओ आर ओ पी थ्री में इनकी जो भी पेंशन होगी वो होगी सत्ताईस हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये। अगर सत्ताईस हज़ार छः सौ पच्चीस को हम 8cpc का fitment factor one point nine six से गुणा करते हैं तो चौवन हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये निकल कर आता है। यानी कि चौवन हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये जो है 8cpc की पेंशन हो गई है, बेसिक पेंशन हुई। अगर इसमें से हम सत्ताईस हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये माइनस कर लेते हैं तो उनतीस हज़ार तीन सौ बीस रुपये का डिफरेंस आता है। ये उनतीस हज़ार तीन सौ बीस रुपये का जो डिफरेंस है, ये नायब सूबेदार क्वालिफाइंग सर्विस जिसकी छब्बीस साल है उसकी पेंशन पर मंथ इंक्रीज हुई है इतनी। अभी देखते हैं नायब सूबेदार जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस अट्ठाईस साल है उसकी ओ आर ओ पी वन पेंशन दस हज़ार सात सौ बयालीस रुपये, ओ आर ओ पी टू में इनकी पेंशन सत्ताईस हज़ार, सेवन सी पी सी में इनकी पेंशन सत्ताईस हज़ार छः सौ सात रुपये O R O two में पेंशन छब्बीस हज़ार पचहत्तर रुपये और O R O P three में इनकी पेंशन होगी अट्ठाईस हज़ार चार सौ पचास रुपये। अगर अट्ठाईस हज़ार चार सौ पचास को हम 8cpc का fitment factor one point nine six से गुना करते हैं तो टोटल आ जाता है पचपन हज़ार सात सौ बासठ रुपये, यानी कि 8cpc में पचपन हज़ार सात सौ बासठ रुपये की वृद्धि होगी नायक सूबेदार जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस अट्ठाईस ईयर्स है उसको। अब देखते हैं इनका पर मंथ कितना इंक्रीज होता है। तो पचपन हज़ार सात सौ बासठ में से अगर हम अट्ठाईस हज़ार चार सौ पचास निकाल देते हैं तो ये उनतीस हज़ार छः सौ सतासी रुपये आता है, यानी कि उनतीस हज़ार छः सौ सतासी रुपये की पर मंथ बेसिक में वृद्धि हुई है। नायक सूबेदार जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस है अट्ठाईस साल है उसको। अभी देखते हैं सूबेदार क्वालिफाइंग सर्विस अट्ठाईस ईयर्स, OROP 1 में इसकी पेंशन बारह हज़ार दो सौ अड़सठ, सेवन सी पी सी में इसकी पेंशन इकतीस हज़ार पाँच सौ उनतीस रुपये और OROP 2 में इनकी पेंशन उनतीस हज़ार सात सौ रुपये और, और OROP 3 में इनकी पेंशन बढ़ेगी बत्तीस हज़ार पचास रुपये। अगर इस बत्तीस हज़ार पचास में से हम, अगर इस बत्तीस हज़ार पचास को हम 8cpc का fitment factor one point nine six से गुणा करते तो आता है टोटल बासठ हज़ार आठ सौ अट्ठारह रुपये, यानी कि 8cpc में बासठ हज़ार आठ सौ अट्ठारह रुपये सूबेदार की पेंशन बनेगी जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस है अट्ठाईस ईयर्स, उसकी बासठ हज़ार आठ सौ अट्ठारह रुपये पेंशन होगी। अगर इस बासठ हज़ार आठ सौ अट्ठारह में से हम OROP 3 बत्तीस हज़ार पचास को माइनस करते हैं तैंतीस हज़ार एक सौ अट्ठारह रुपये का डिफरेंस आता है, यानी कि बेसिक में पर मंथ तैंतीस हज़ार एक सौ अट्ठारह रुपये इंक्रीज होता है सूबेदार क्वालिफाइंग सर्विस अट्ठाईस ईयर्स वाले का। अभी देखें अगला रैंक सूबेदार क्वालिफाइंग सर्विस तीस ईयर्स, OROP 1 में पेंशन थी बारह हज़ार छः सौ नब्बे रुपये, सेवन सी पी सी में इनकी पेंशन का बेसिक पे हुआ बत्तीस हज़ार छः सौ तेरह रुपये और OROP 2 में इनकी जो पेंशन हुई इकतीस हज़ार हुई और OROP 3 में जो इनकी पेंशन हो जाएगी वो होगी तैंतीस हज़ार पच्चीस रुपये। और अगर तैंतीस हज़ार पच्चीस को हम 8cpc का fitment factor one point nine six से गुणा कर देते हैं तो इनकी पेंशन बन जाती है यहाँ पे चौंसठ हज़ार सात सौ उनतीस रुपये, यानी कि 8cpc में सूबेदार जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस है उसकी टोटल पेंशन होगी बेसिक चौंसठ हज़ार सात सौ उनतीस रुपये। अब देखते हैं इसका पर मंथ इंक्रीज कितना होता है। तो चौंसठ हज़ार सात सौ उनतीस में से OROP 3 का तैंतीस हज़ार पच्चीस माइनस करते हैं तो तैंतीस हज़ार सात सौ उनतीस रुपये डिफरेंस आता है, यानी कि ये तैंतीस हज़ार सात सौ उनतीस रुपये पर मंथ इंक्रीज हुआ है सूबेदार जिसका क्वालिफाइंग सर्विस तीस ईयर्स है, हर महीने तैंतीस हज़ार सात सौ उनतीस रुपये की बढ़ोतरी हो जाएगी। अभी देखिए अगला रैंक सूबेदार मेजर, OROP 1 में इनकी क्वालिफाइंग सर्विस तीस ईयर्स, OROP 1 में पेंशन तेरह हज़ार पैंतालीस रुपये और OROP 2 में जो इनकी पेंशन है वो है तैंतीस हज़ार पाँच सौ छब्बीस रुपये।
और OROP 2 में इनकी पेंशन हो जाएगी इकतीस हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये और OROP-3 में इनकी पेंशन होगी चौंतीस हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये। अगर चौंतीस हज़ार एक सौ पच्चीस में हम 8cpc का fitment factor 1.96 से गुणा करते हैं तो टोटल निकल कर आ जाता है छियासठ हज़ार आठ सौ पिचासी रुपये, यानी कि छियासठ हज़ार आठ सौ पचासी रुपये सूबेदार मेजर जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस तीस ईयर्स है उसकी टोटल 8cpc में इतनी ही पेंशन हो जाएगी, बेसिक पे पेंशन उसकी छियासठ हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये हो जाएगी। अभी हम देखते हैं सूबेदार मेजर क्वालिफाइंग तीस ईयर्स वाले का पर मंथ कितनी इंक्रीज हुई है पेंशन का बेसिक में। तो छियासठ हज़ार आठ सौ पचासी में से हम चौंतीस हज़ार एक सौ पच्चीस माइनस करते हैं तो पैंतीस हज़ार दो सौ साठ आता है, यानी कि हर महीने पैंतीस हज़ार दो सौ साठ रुपये की वृद्धि होगी बेसिक में सूबेदार मेजर क्वालिफाइंग सर्विस तीस ईयर्स वाले की। अगला रैंक है हॉनरेरी कैप्टन क्वालिफाइंग सर्विस बत्तीस ईयर्स, OROP 1 में पेंशन सत्रह हज़ार दस रुपये, सेवन सी पी सी में पेंशन तैंतालीस हज़ार सात सौ सोलह रुपये, OROP 2 में पेंशन तैंतालीस हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये और OROP-3 में इनकी पेंशन हो जाएगी छियालीस हज़ार तीन सौ पिचहत्तर रुपये। अगर इस OROP-3 की पेंशन छियालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर में हम 8cpc का fitment factor 1.96 से गुणा करते हैं तो टोटल पेंशन आ जाती है नब्बे हज़ार आठ सौ पचानवे रुपये, आठ सौ पचानवे रुपये, यानी कि नब्बे हज़ार आठ सौ पचानवे रुपये जो है पर मंथ बेसिक पेंशन हुआ हॉनरेरी कैप्टन का 8cpc में, जो कि एक जनवरी 2026 से लागू होगा। और इनका पर मंथ कितना इंक्रीज हुआ है तो 8cpc का नब्बे हज़ार आठ सौ पैंतालीस में से OROP-3 का छियालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर अगर माइनस करते हैं तो पर मंथ डिफरेंस आता है सैंतालीस हज़ार दो सौ बीस रुपये का, यानी कि सैंतालीस हज़ार दो सौ बीस रुपये की पर मंथ बढ़ोतरी हो गई है ऑनरेरी कैप्टन क्वालिफाइंग सर्विसेज की बत्तीस ईयर्स है। तो सैनिक भाइयों, ये भी मैंने आपको बताया है सिर्फ बेसिक के बारे में, बेसिक में इतनी बढ़ोतरी होगी, ले-, लेकिन सैनिक भाइयों 8cpc एक जनवरी 2026 के बाद अगर आठवां पे कमीशन लागू होता है तो आपका डीए जीरो परसेंट कर दिया जाएगा, सिर्फ वहाँ पे आपका बेसिक ही बेसिक रहेगा। तो इस प्रकार से जो मैंने वृद्धि बताई थी आपको वो बेसिक में हुई है, लेकिन उस समय पर आपको जो डीए मिल रहा है वो डीए आपका बंद हो जाएगा। तो कुल मिलाकर मान सकते हैं आपकी पेंशन में डेढ़ गुना वृद्धि होगी और बेसिक में दो गुना वृद्धि हो जाएगी, लेकिन पेंशन में लगभग डेढ़ गुना वृद्धि होगी।
तो साथियों, अभी आपने देखा OROP-3 और 8cpc दोनों को जोड़ने के बाद में हमारा पेंशन बेसिक में बहुत बड़ा इजाफा हो रहा है, बीस हज़ार से लेके और पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये तक का पर मंथ इजाफा हो रहा है। तो दोस्तों, क्या इतना इजाफा होगा हमें पर मंथ? नहीं साथियों, हमें इतना इजाफा नहीं होगा, क्योंकि अभी हमें जो इस समय पे डीए मिल रहा है वो डीए बंद हो जाएगा, एक परसेंट से वापस लगाया जाएगा। लेकिन सिर्फ ये हमारा सिर्फ मैंने आपको बताया बेसिक हो जाएगा उतना, पेंशन का बेसिक उतना हो जाएगा। तो साथियों ये जो मैंने आपको बताया है ये बिना डीए के कैलकुलेशन करके बताया है, सिर्फ इसमें आपका पेंशन का बेसिक है, इस पर कोई डीए नहीं लगाया गया है। सैनिक भाइयों, मेरे द्वारा समय समय पर आप लोगों को इसी प्रकार की जानकारी दी जाती है अपने वीडियो में, आगे भी दी जाती रहेंगी। तो सैनिक भाइयों, आज के वीडियो में यही थी मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। अगर जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथियों में शेयर करें, ताकि सभी पुरुष सैनिक मेरे द्वारा दी गई जानकारी का भरपूर फायदा उठा लें। मिलता हूँ अगले वीडियो में इसी प्रकार के अन्य महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।